आप देख सकते हैं कि मैं इसमें कपड़ा पसार ली हूँ, अपना सारा उहां पर फूटर सारी पसार के रखनी हूँ हाई फ्रेंड्स, वेलकम टू मैं न्यू ब्लोग और आई होब कि आप सब ठीक हूँगे, मैं भी बहुत जादा अच्छी हूँ तो मैं अभी घर के बाहर हूँ, आप लोग देख सकते हैं यहां पर क्या-क्याची का पौधा सब है, उधर भी बहुत जूर जाड़ है बास उसका कोई ले भी ने जाता है इसलिए हम लोग पी पसार के छोड़ देते हैं तो मैं अभी जारी हूँ चटान उसे लाने के लिए, और चलिए हम आप सभी को भी लेकर चलते हैं, चटान बहुत ज्यादा मजाएगा तो फ्रेंड्स मैं जाने के निकल चुकी हूँ ऐसे भी मैं घर के बाहर ही थी तो वहाँ पे बड़े बाबा हैं कि वो बैठे हुए हैं और ये रहा हम लोग का घर तो अब हम जाने के रास्ते तरफ जा रहे हैं तो यहाँ पे बड़े बाबा सब का गया है बैल जो भी होता है वो सब बांधा हुआ है और यहां पर पुआल सब खाने किल दिया गया है और यह बांस के ठट्रा बना दिये हैं ताकि जो चारा देंगो जादा बाहर निकले ना बरबाद ना हो इस वज़ा से तो मैं जा रही हूं और जो चटान दीक रहे हैं मुझे वहा लोग देख सकते हैं कि धर धान सब पग गया है और यहां पर गढ़्धा भी है जिसमें पानी भरा हुआ है पहले हम लोग इसी बटन सब धोने आते थे लेकिन अभी बहुत जादा पानी नीचे चल गया है तो नहीं धोने आते हैं तो हम जार हैं अभी तो फ्रेंड्स मैं पहुँचने वाली हूँ अभी बस एक खेत मुझे पार करना है और यहां पे आप आगे देख सकते हो जटान में धान सब भी पशारा हुआ है और यहां पे लोग बगरिया सब भी चरा रहे हैं तान पहुँच गई हूँ और उहां पे देख सकते हैं सु तो अभी हम सबसे पहले को मोड लेते हैं उसके बाद में घर चलेंगे तो प्रेंड्स आप लोग देख सकते हो कि मैं सारा कपड़ों को फोड़ करके तो यह बांद ली और यह शूटर नहीं बन बांदने के लिए तो मैं इसे वैसे ही लेकर आ गई हूँ घर आप लोग देख सकते हैं मैं अभी बाहर खड़ी हूँ अंदर घूसी नहीं हूँ तो आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा तो ज्यादा ज्यादा सेयर की लाग कींजेगा और लाइक कीजेगा और यहयात मेरे चैनल को कभी तक सबस्क्राइब नई की हैं तो सब्सक्राइब कर लिजएगा तो जली हम आज का वीडियों यह पिण्ड करते हैं ग dar कोमेंट में जरूर बताएंगा कि आप लोगों को मेरा वीडियो कैसे लたघा तो श